प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड की पात्रता को लेकर के विभिन्न राज्यों में मामले चल रहे हैं। इसी के बीच मध्य प्रदेश का मामला जो कि आज माननीय हाईकोर्ट में लंबित था सुने जाने के लिए, उसकी सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है। ये मामला सिर्फ मध्य प्रदेश तक सीमित नहीं है। उत्तर प्रदेश की श्री गुड्डू सिंह जी की याचिका, बिहार के श्री भगवान कृष्ण जी की याचिका, इसके बाद से छत्तीसगढ़ की याचिका, इसके बाद से श्री अर्नब घोष जी की पश्चिम बंगाल से याचिका, इन सब पर मध्य प्रदेश में आज चर्चा हुई है, जिससे इस पूरे देश भर में जो बीएड अभ्यर्थियों की पात्रता से संबंधित रिव्यू का मामला है वो कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है और एक दिशा देगा आज की सुनवाई। तो मध्य प्रदेश में सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है, क्या कुछ हुआ इसके रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता दूं, मध्य प्रदेश में कुछ समय पहले एक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ। उस भर्ती के अंतर्गत बीएड अभ्यर्थी चयनित हो गए। उसके बाद से बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक के लिए पात्र नहीं माना गया। चूंकि ये भर्ती ऑलरेडी माननीय हाईकोर्ट के फैसले के अधीन थी, इस वजह से 11 अगस्त का जो फैसला आया उसके बाद से नए रिव्यू, नए केसेस फाइल होते चले गए मध्य प्रदेश में, जो कि टैग होते चले गए उस वाले मैटर से जो कि फैसला जो था हाईकोर्ट का वो अपने आ, मतलब भर्ती जो थी वो अपने फैसले के अधीन रख लिया था हाईकोर्ट ने, और वो हाईकोर्ट का जो फैसला था वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर निर्भर कर रहा था। इसके रिगार्डिंग पहले में मैंने बात कर रखी है। मध्य प्रदेश वाले मामले में बहुत सारे अभ्यर्थियों को कंफ्यूजन होता है कि ये सब्जेक्ट टू आउटकम था या नहीं, तो ये एपेक्स कोर्ट के डिसीजन का वेट किया जा रहा था माननीय हाईकोर्ट के द्वारा। इसका मतलब ये होता है कि ये सब्जेक्ट टू आउटकम हो गया। अब इन सब के बाद से ये पूरा बैकग्राउंड हो गया। उसके बाद से जब 11 अगस्त को फैसला आ जाता है तो फिर से इस केस को रीओपन कराया जाता है, और चूंकि बताया जाता है हाईकोर्ट को कि सुप्रीम कोर्ट ने, एपेक्स कोर्ट ने अपना डिसीजन दे दिया है, तो जो वेट किया जाता था उसके आधार पर 11 अगस्त 2023 के फैसले को लागू करते हुए बीएड जो चयनित अभ्यर्थी हैं उनको सिस्टम से बाहर कर दिया जाए। ये फैसला अगर फ्रेश रिक्रूटमेंट के तौर पर होता, मतलब कि बीएड अभ्यर्थी अगर चयनित नहीं होते तो बहुत पहले ही डिसीजन आ चुका होता, जिस प्रकार से आपने बिहार वाले मामले में देखा, क्योंकि बिहार वाले मामले में बीएड अभी चयनित नहीं हुए थे, उनका सिलेक्शन के लिए केवल एडवर्टीजमेंट जारी हुआ था, परीक्षा हुआ था, रिजल्ट तक नहीं घोषित हुआ था और ना ही उनको अपॉइंटमेंट दिया गया था। लेकिन मध्य प्रदेश में ग्यारह अगस्त का फैसला आने के पहले ही चूंकि सब कुछ प्रक्रिया पूर्ण हो चुकी थी, इस वजह से इस मामले को लेकर के बहुत लंबे समय से सुनवाई चल रही है। और सुनवाई इस वजह से भी चल रही है क्योंकि आ, जैसा कि आपको ज्ञात होगा 11 अगस्त 2023 का जो जजमेंट है माननीय सुप्रीम कोर्ट का, उसके बाद से एक रिव्यू पिटीशन फाइल किया गया श्री अर्नब घोष जी के द्वारा, जो कि रजिस्ट्री लेवल पर कैंसिल कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गया, ये कहते हुए कि आप किसी पुरानी भर्ती को लेकर के न, आ, कोई भी माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को रिव्यू नहीं करा सकते या फिर उसको रीहियर नहीं करा सकते। उसके बाद से रजिस्ट्री लेवल पर जब इसको खारिज कर दिया गया तो श्री अर्नब घोष जी के द्वारा जो रजिस्ट्री लेवल पर रजिस्ट्रार के द्वारा फैसला दिया गया था, उस फैसले को चैलेंज करते हुए एक और रिव्यू पिटीशन फाइल किया गया। वो रिव्यू पिटीशन अभी लंबित है 11 जनवरी 2024 को सुने जाने के लिए। इससे पहले मैं बता दूं कि उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से संबंधित मामले में श्री गुड्डू सिंह जी की याचिका पर माननीय कोर्ट ने इसको फ्रेश एसएलपी ना ला करके रिव्यू कराने की बात कही है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती वाला मामला आपको ज्ञात होगा कि ये 2020 के फैसले के आधार पर भर्ती कंप्लीट हुई है। तो 2020 में ये आदेश हुआ था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जिसके आधार पर उनहत्तर हज़ार की शिक्षक भर्ती कंप्लीट हुई। 2023 में 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट डिसीजन देती है, तो तीन साल बाद की परिस्थितियाँ क्या रहीं उसको पास्ट में जाकर के कैसे उसको लागू किया जा सकता है, इसको लेकर के जो श्री ग्यारह अगस्त का फैसला देने वाले जो ऑनरेबल जस्टिस थे, उन्होंने ये कहा कि आपको फ्रेश एसएलपी नहीं बल्कि एक रिव्यू पिटीशन फाइल करना चाहिए, जो कि 2020 में जो जजमेंट दिया गया था उसको रिव्यू कराने के लिए आपको जाना चाहिए। उसके बाद से श्री गुड्डू सिंह जी की जो याचिका थी वो फिर से लिस्ट की गई है 5 जनवरी 2024 को सुने जाने के लिए। ये उत्तर प्रदेश की परिस्थिति हो गई। मध्य प्रदेश में लौट करके आते हैं। मध्य प्रदेश में जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पिछली सुनवाई में माननीय हाईकोर्ट ने यह कहा था कि सुप्रीम कोर्ट में जो रिव्यू पिटीशन फाइल किया गया है उस रिव्यू पिटीशन के डिसीजन का वेट कर लेते हैं। क्योंकि ये रिव्यू पिटीशन पहले दिसंबर में ही लिस्ट होना प्रस्तावित था, लेकिन ये शिफ्ट होते होते अब ये रिव्यू पिटीशन 11 जनवरी 2024 को लिस्ट होने जा रहा है। अब यहाँ पर चूंकि मध्य प्रदेश रिव्यू पिटीशन का वेट कर रही थी, इसके बाद से पिटिशनर्स के एडवोकेट के तौर पर श्रीमती मीनाक्षी अरोड़ा मैम उपस्थित हुई हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, इन्होंने ही सुप्रीम कोर्ट में एनआईओएस डीएलएड का मामला रखा था, फिर जो डीएलएड कैंडिडेट हैं उनका भी मामला रखा था। मतलब कि ये बहुत अहम रोल अदा कर रही थी सुप्रीम कोर्ट में 11 अगस्त के दो, 2023 के जजमेंट को लेकर के। डीएलएड की तरफ से मैं बात कर रहा हूं, इन्हीं के द्वारा मध्य प्रदेश में डीएलएड का पक्ष रखा गया। तो वहां पर इन्होंने ये अवगत कराया कि जिस रिव्यू पिटीशन को लेकर के पूरा मामला लंबित चल रहा है वो एक्चुअली में रिव्यू पिटीशन है ही नहीं। उन्होंने ये अवगत कराया मध्य प्रदेश हाईकोर्ट को कि रजिस्ट्रार लेवल पर जो डिसीजन दिया गया है कि 11 अगस्त 2023 के फैसले को रिव्यू नहीं किया जा सकता, उस फैसले को चैलेंज करते हुए श्री अर्नब गोस्वामी जी ने फिर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। मतलब कि ये 11 अगस्त के फैसले का रिव्यू नहीं है, बल्कि ये जो 23 सितंबर 2023 वाला मामला है, सितंबर 2023 में जो रजिस्ट्रार ने फैसला दिया था, उस फैसले को चैलेंज करते हुए श्री अर्नब गोस्वामी जी ने माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। श्री श्रीमती मीनाक्षी अरोड़ा जी मैम ने, जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि पिटिशनर किस तरफ से अपना पक्ष रख रही थी, तो उन्होंने ये अवगत कराया कि इसी प्रकार से अन्य राज्यों से अलग-अलग अगर रिव्यू पिटीशन जाते चले गए और इस प्रकार से अगर लगातार मध्य प्रदेश हाईकोर्ट उनका वेट करती रही कि इस रिव्यू पिटीशन में क्या डिसीजन आएगा, इसमें क्या डिसीजन आएगा, तो इस तरीके से तो ये कभी डिसीजन आ ही नहीं सकता, क्योंकि आप कानूनी प्रक्रिया में किसी को रोक नहीं सकते किसी भी फैसले को रिव्यू कराने के लिए। और ये चूंकि कानूनी प्रक्रिया तो थोड़ा समय लगेगा ही लगेगा। इस हिसाब से आज ये रिव्यू पिटीशन की जो बात चल रही है, उन्होंने एक्चुअली में समझाया हाई कोर्ट को कि ये रिव्यू पिटीशन है ही नहीं, बल्कि ये जो रजिस्ट्रार ने फैसला दिया था उस फैसले को चैलेंज करते हुए उस फैसले का रिव्यू कराने के लिए ये श्री अर्नब गोस्वामी के द्वारा याचिका दायर की गई है, जो कि 11 जनवरी 2024 को सुने जाने के लिए प्रस्तावित है।
इन सबको सुनने के बाद से माननीय हाईकोर्ट ने केस को फाइनल डिस्पोजल के लिए अगली हियरिंग के लिए लिस्ट करने के लिए कहा है। मतलब कि अगली सुनवाई में ये पूरा मामला निस्तारित कर दिया जाएगा, क्योंकि इस मामले को लेकर के अलग अलग राज्यों में जब रिव्यू पिटीशन के लिए अगर अभ्यर्थी जाएंगे तो कब तक इस मामले को वेट किया जाएगा, ये भी माननीय हाईकोर्ट ने इस बात की गंभीरता को समझी कि आज इस राज्य से के कल उस राज्य से लेकर के चले जाएंगे अलग अलग भर्ती को लेकर के, तो उसके हिसाब से मध्य प्रदेश की भर्ती में अंतिम रूप से डिसीजन क्यों ना आए, क्योंकि ये भर्ती चूंकि ऑलरेडी सब्जेक्ट टू आउटकम थी, तो वो सब्जेक्ट टू आउटकम 11 अगस्त के फैसले के आधार पर थी और ये जो रिव्यू पिटीशन हुआ है ये रजिस्ट्रार के फैसले को चैलेंज किया गया है रिव्यू के तौर पर। तो ये दोनों चीज़ें अलग हैं। ये पिटिशनर के वकील ने आज माननीय हाईकोर्ट में बात रखी है। तो मध्य प्रदेश का जो मामला है आ, अगले तिथि में हो सकता है फाइनल डिस्पोजल कर दिया जाए। इसके बाद से बात करें अगर उत्तर प्रदेश की श्री गुड्डू सिंह जी की याचिका, तो वो 5 जनवरी 2024 को सुने जाने के लिए लिस्ट की गई है और जो श्री अर्नब घोष जी की जो याचिका है वह 11 जनवरी 2023 को सुने जाने के लिए लिस्ट है। मतलब कि 11 जनवरी 2023 को इस मामले पर सुनवाई होगी कि जो रजिस्ट्रार ने फैसला दिया था कि किसी पुरानी भर्ती को लेकर के आप बाद के फैसले को रीहियर या फिर रिव्यू नहीं करा सकते, उस पर माननीय सुप्रीम कोर्ट में चर्चा विमर्श होगा। और श्री गुड्डू सिंह जी की जो याचिका है वो फिर से उसी जो रिव्यू पिटीशन वाला है वो फिर से उसी केस एक तरीके से बेंच में चला गया है, जो कि उन्होंने ये कहा था कि जो अनिरुद्ध बोस जी हैं और ऑनरेबल जस्टिस, उनके द्वारा जो जजमेंट को लिखा गया उनके बेंच में इसको ट्रांसफ़र करने के लिए बोला गया था। तो ये सभी चीज़ें हैं, देखना होगा कि क्या फिर से बेंच बदलती है या फिर नहीं। लेकिन मध्य प्रदेश वाला जो मामला है आज की हियरिंग से ये हो रहा है कि अगले तिथि में जब भी हियरिंग होगी तो ये केस फाइनल कर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।